सो अस्सलाम वालेकुम guys welcome back to another podcast लग गए पॉडकास्ट आज हम दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हैं एक नई स्टोरी के साथ। आज के हमारे guest Hamza Asif।
Thank you Zulfiqar thank you for having me अच्छा लगा आपके पास आकर पॉडकास्ट पे।
अच्छा हमज़ा इस वक्त अभी आई में स्टूडेंट हैं ए सी एफ़ के सेकेंड ईयर स्टूडेंट और इनका पास जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग रहा है।
काफ़ी अच्छा इंट्रोडक्शन करवाया आपने मेरा।
आप आप बताना पसंद करेंगे या मैं आपको बता
थैंक यू जी जी, बिल्कुल मैं करवाऊँगा अपना इंट्रोडक्शन जी, आज से तकरीबन आठ साल पहले।
प्लीज़ ये घटना घटी थी।
हाँ ये गलती हुई मुझसे कि मैं कैडेट कॉलेज Petaro नाम की जगह पर पहुँच गया, पंद्रह मई 2016 को।
तारीख याद है आपको।
तारीख़ भी मुझे याद है, अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि बहुत अच्छी जगह थी, काफ़ी वहाँ पे अच्छे अच्छे लोग नज़र आ रहे थे, बहुत अच्छा मौसम था। इस सबको उल, उल्ट किया जाए अगर तो वो सब कुछ हो रहा था उस दिन वहाँ।
क्या उम्र थी आपकी उस वक्त? <laughs>
और बस अब घर को छोड़ा, तेरह साल की उम्र थी, घर छोड़ा और पहुँच गए कराची से ढाई घंटे की मुसाफत पे cadet college Petaro.
क्या उम्र थी Dark past
जी, डार्क पास्ट बिल्कुल। लेकिन वो डार्क पास्ट एक तरह से हमारी ज़िंदगियों को उसने तब्दील किया। मैं और मेरे साथ जो 160 लड़के थे, हम लोग ने अपनी ज़िंदगी का एक नया चैलेंज जो उसको एक्सेप्ट किया और हम वहाँ पहुँच गए कैडेट कॉलेज Petaro और वहाँ पर पाँच साल हमने गुजारे। 2021 में मैं कैडेट कॉलेज Petaro से पास आउट हुआ। उसके बाद
मतलब आपने अपनी पूरे पाँच साल पास आउट तक रुक रुके आप।
यस कंप्लीट किया कंप्लीट किया।
Unlike unlike most of the people जो
Yes most of the people वो फेड अप हो जाते हैं, उनको होम सिकनेस होती है, Ragra काफ़ी ज़्यादा होता है वहाँ पे, मौसम बहुत ज़्यादा टफ होता है तो वो रह नहीं पाते तो बीच में गिव अप कर देते हैं। लेकिन ज़िंदगी का सबक है कि नेवर गिव अप, अगर आप गिव अप कर देंगे तो ज़िंदगी ख़त्म।
सिखाया भी यही जाता है वहाँ पे।
हाँ बिल्कुल, जो बात है।
ये पाँच साल का अरसा आपने वहाँ गुजारा है। और मैं पिछले दो साल से आपको यूनिवर्सिटी में देख रहा हूँ। यहाँ पे तो आप बिल्कुल सीधे चल रहे हैं, अलिफ की तरह। लेकिन मुझे पाँच साल, क्योंकि यहाँ पे आपको वाला माहौल नहीं मिला हुआ ना।
बिल्कुल ज़ुल्फ़िकार ऐसे ही है, असल में सारी बात जो होती है वो लोगों से होती है। तो यहाँ पे मुझे ऐसे इस टाइप के लोग हैं ही नहीं जो उस टाइप के जो जंगली जानवर वहाँ पर थे, उस टाइप के लोग हैं ही नहीं इधर।
हम्म। <laughs>
तो क्या करें, यहाँ पे तो सीधा ही रहना पड़ेगा। दूसरा ये है कि ज़िंदगी ने बहुत कुछ सिखाया है। Petaro के बाद एक साल गैप ईयर लिया था, एकेडमिक डाउनफॉल का शिकार हैं हम बहुत ज़्यादा। यहाँ पे आके भी जीपीए जो है वो सेट नहीं है अभी तक।
ए सी एफ़ लिया हुआ है आपने यार, वो एकेडमिक डाउनफॉल का क्या बात कर रहे हैं।
और हाँ वो डिग्री जो है वो नाम की है बस, नाम की रहे तो बेहतर।
<laughs> उस उस पाँच साल के वक्त में जो आपने Petaro में गुजारा बहुत वाकई हुए सही है।
हाँ बिल्कुल। बहुत बहुत।
बहुत होता है जिसमें एक बंदा सबके लगवाता है और ऐसे लगते हैं कि ना लगते लग, हँसते हँसते लग गए सही है।
बहुत होता है। हाँ हाँ। हाँ लग गए रास्ते। सही बात।
उसमें से कोई एक कहानी जो आपको याद हो और जो सुनाने में मज़ा आए और सुनने में मज़ा आए।
अच्छा अब कहानियाँ बहुत सारी हैं क्योंकि पाँच साल गुजारे हैं तो थ्री सिक्सटी फाइव को पाँच साल पाँच से डिवाइड करें तो बहुत सारे दिन हैं और हर दिन की हाँ कमज़ोर है थोड़ी सी मैथ मेरी।
ए में आप है यार।
हर दिन की अलग अलग कहानी है और कुछ दिनों में तो दो तीन कहानियाँ हो जाती थी एक दिन में ही।
हम्म।
लेकिन एक कहानी है जो कि हमारे आखिरी दिनों की कहानी, हम लोग कॉलेज से पास आउट होने वाले थे तो हम लोग तकरीबन बादशाहों की तरह कॉलेज में ज़िंदगी गुजार रहे हैं उस वक्त।
हम्म।
और हम पे ज़्यादा कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं थी, हमने इलीगल फ़ोन्स भी रखे हुए थे कॉलेज में और फुल मतलब ऐशो इशरत चल रही। तो उसी दरमियान में एक दिन जो है ना हमारे अच्छा वहाँ पे ये बहुत नॉर्मल था कि सीनियर जो है वो जूनियर को पैसे देता था और वो कैंटीन से उससे सामान मंगवाता था, कुछ भी खाने पीने की चीज़ वीकेंड पे।
हम्म।
तो मेरे एक दोस्त ने एक जूनियर को मैट्रिक वाले को पैसे दिया और उसे कहा कि यार कैंटीन से जाओ और बिरयानी लेकर आ जाओ।
सही है।
अब वो मैट्रिक वाला जो था उसने ऐसे गोली कराई मेरे दोस्त को, वो इधर उधर घूमता रहा, बाद में आके कहता है कि भाई मुझे मिली नहीं बिरयानी बिरयानी ख़त्म हो गई।
उसकी इतनी ज़रूरत।
हाँ और मेरा दोस्त तो भाई उसकी ईगो हर्ट हो गई, उसने कहा यार तेरी इतनी ज़रूरत, अभी मेरे दोस्त लेके आए बिरयानी, तू कैसे बोल रहा है कि बिरयानी ख़त्म हो गए। तो उस मेरे दोस्त ने उसे चमाट मार दी, उस जूनियर अच्छा जूनियर को मैट्रिक वाले को।
देखने।
अच्छा और अलाउ नहीं होता कि सीनियर जूनियर को मारे, भले वो अपॉइंटमेंट होल्डर है लेकिन उसको अलाउ नहीं है कि वो जूनियर को चमाट मारे या कुछ भी फिज़िकल कुछ भी उसको करे।
हम्म।
तो वो लड़का जो है रोते रोते, हमारे कॉलेज के एक सेंट्रल पॉइंट था रिसेप्शन, मतलब अगर आपकी पनिशमेंट है तो पनिशमेंट भी रिसेप्शन पे होती थी और सब कुछ, कोई मसला वसला है सब रिसेप्शन पे। तो वो लड़का रोते रोते चला गया रिसेप्शन पे।
हम्म हम्म,
अब वो रिसेप्शन चला गया, वहाँ से एडजुटेंट पे बात फॉरवर्ड हो गया। एडजुटेंट जो होता है वो सेकंड इन कमांड होता है आफ्टर प्रिंसिपल, वो भी मिलिट्री का होता है, नेवी का होता है, Lieutenant commander serving.
सही है। Serving. Lieutenant commander
हाँ, lieutenant commander is is equal to your major in army, ठीक है।
और जो प्रिंसिपल होता है उसकी क्या रैंक होती है?
प्रिंसिपल होता है commodore, that is equivalent to brigadier.
brigadier. हम्म।
तो अब लेफ्टिनेंट कमांडर तक ये बात पहुंच गई। तो शाम को जो है, पहले तो हमारे दोस्त को बुला लिया गया वहाँ। अब वो हमारा दोस्त खड़ा हुआ है वहाँ पे, इत्तेफाक से उसकी कोई सर्जरी वगैरह हुई हुई थी तो उसको पनिशमेंट कोई नहीं दी। तो शाम में जो है ना लेफ्टिनेंट कमांडर जो हमारा एडजुटेंट था वो आगे हाउस के राउंड पे, वो जैसे हाउस के राउंड पे आए तो हम लोग असल में वहाँ पे एक चीज़ होती थी यूनिटी।
जो कि मैं कहता हूँ कि लाइफ का बहुत बड़ा लेसन है, अगर हमारे में और यहाँ हमारे कौम के अंदर वो चीज़ आ जाए ना, यूनिटी, तो हम लोग एक बहुत बड़ी कौम बन सकते हैं। हमारे में ये चीज़ है ही नहीं, यूनिटी बिल्कुल भी। हाँ, यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन, ठीक है, और वो तीनों चीज़ें हम में लैक करती हैं, ठीक है।
बहुत ज़्यादा।
तो अगर मतलब हमें वो चीज़ सिखाई है भाई वहाँ पे, उस जगह ने हमें कायदे आज़म सिखा, हाँ ठीक, कहा, कहा बिल्कुल, वो कायदे तहरीक नहीं, कायदे आज़म।
कायद कायदे आज़म not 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 other कायद। हाँ।
तो हम में तो यूनिटी थी, हमने कहा यार हमारा एक बंदा वहाँ पे है, शाम से एजुटेंट साहब जो है आ गए, इधर आ गए शाम में, दोपहर से उसको वहाँ खड़ा किया हुआ है। अब हमने जो है ना एजुटेंट साहब आए हैं हाउस के कॉरिडोर में, हाउस हमारा हॉस्टल जो था उसके कॉरिडोर में आए हैं वो, और हमने पीछे से चीखें मारना शुरू कर दी।
हम्म।
अब चीखें मारी तो उसको पता लग गया कि भाई यही है, उसने बोला सारे बाहर आ जाओ। अब जो बाहर एवं एवं बस पता नहीं कुछ हुआ था,
क्यों मारी जी के? वो देखिए वीडियो जो जहाँ पे चिंपैंजी होते हैं सारे के सारे एक को काटते हैं सारे के सारे ना फिर वो।
हाँ बस, हाँ तो वो हुटिंग की हमने उसके ऊपर, तो उसने बोला कि चलो भाई बाहर आ जाओ सारे। अब एजुटेंट के पास ना हर वक्त गाड़ी में एक फाइबर का डंडा होता था मोटा।
हम्म।
अब उसने बंदे बाहर बुला लिए, तो उसने जो normal army navy air force इनका जो मतलब उनका स्टार्ट करने का ये चीज़ होती है कि वो शुरू पनिशमेंट ऐसे होती है कि आप पुशअप पोजीशन में चले जाते हैं डायरेक्ट।
हम्म।
आपने हो सकता है देखा हो पाकिस्तान क्रिकेट टीम की पिछले दिनों वहाँ पे ट्रेनिंग वगैरह हो रही तो उसमें भी वो पुशअप वगैरह बॉल लगाते।
सही है।
तो एजुटेंट ने हमें बोला कि भाई आप पुशअप पोजीशन में चले जाएँ, और डंडा था उसके पास।
हम्म।
अब पुशअप में एक बंदा टाइमिंग देता था वन टू, वन के साथ आपने नीचे जाना है, टू के साथ ऊपर, वन के साथ नीचे, टू के साथ ऊपर।
हम्म।
अब वो पुशअप शुरू हुए हैं तो तकरीबन सौ पुशअप तो हो गए हैं जी, शुरू के ही दस मिनट में सौ पुशअप हो गए हैं, ठीक है।
सो पुशअप
और वहाँ बीच में कोई ब्रेक नहीं है, और जैसे ही कोई बंदा आगे पीछे होता था, हल्का सा कम वो बेंड हो रहा है तो डंडे बम पे डंडे लग रहे हैं आपके, ठीक है।
पीछे।
और वो डंडे जो है ना भरपूर ज़ोर से डंडे लग रहे हैं। अब भाई करते करते तकरीबन कोई दो सौ तीन सौ पुशअप तो यही हो गया वन गो में।
वन गो में।
अब अब हाँ, और अब हम सब के हालतें ख़राब, हमारे पसीने आ रहे हैं।
भाई मुझसे तीस से ज़्यादा नहीं लगते यार।
अब एजुटेंट बोल रहे हैं कि भाई अब आप करेंगे फ्रंट रोल, और फ्रंट रोल करेंगे हाउस से रिसेप्शन तक, नहीं शाम का टाइम है, मगरिब के बाद रिसेप्शन, आप रिसेप्शन तक फ्रंट रोल करेंगे।
और दोपहर का टाइम है ये। हम्म हम्म।
रिसेप्शन तक तकरीबन इतना है कि एस एस के हम बैठे हैं इस वक्त और क्रीक तक आपने फ्रंट रोल करना है, और जो ज़मीन है वो जिस तरह रोड बना हुआ है नीचे सेम टू सेम इस तरह के, और फ्रंट रोल करना है।
हम्म। सही है।
फ्रंट रोल का मतलब है कलाबाजियाँ खानी है आपने, ठीक है।
Not like कि आप घूमते हुए जा रहे हो वो, वो कल्लाबाजियाँ खानी है पूरी।
हाँ। प्रॉपर हाँ प्रॉपर कलाबाजी। ठीक है, अब फ्रंट रोल में रिसेप्शन तक जाएँगे जी। चलो हमने कहा ठीक है, देखते हैं, करते हैं। हमने थोड़े बहुत किए, थोड़े बहुत और आवाज़ें निकाली। अब जी चल रहे हैं फ्रंट रोल करते करते रिसेप्शन पहुंच गए। अब रिसेप्शन पहुंच गए तो वहाँ पे वापस पुशअप पोजीशन।
वेट आप आप वो सारी हरकतें करते वो सजा के दौरान आवाज़ें निकाल रहे थे।
हाँ हाँ वो हमने किया क्योंकि हम लोगों ने हाँ पर्सनल हो गए ना थोड़ा सा कि हमने कहा यार एडजुटेंट एक तो हमारा बंदा जो है इधर उधर हो रहा है, फिर सज़ा भी हम खाएं, तो चलो खैर गए रिसेप्शन गए।
जान अज़ीज़ नहीं थी।
फिर रिसेप्शन पे वापस उसने बोला भाई पुशअप शुरू कर दो। वापस वही रिचुअल, पुशअप हो रहे हैं, डंडे पड़ रहे हैं, जो नहीं सही कर रहा उसको डंडे पड़ रहे हैं। अब यहाँ तक था कि हमारा जो हमारे ना एंट्री में एक एथलेटिक्स का चैम्पियन था लड़का हमारे बैच का, उसकी हालत ख़राब, वो लेट गया उधर ही।
<laughs> तो आप लोगों की क्या हालत हुई थी उसे?
और हम लोग की क्या, हम लोग तो चलो मिस करा रहे थे बीच में, डंडे शंडे भी खाए, लेकिन वो भाई वो लेट गया। उसने फिर एंबुलेंस वगैरह मंगाई, उसको लेके गए, सिक बे लेके गए। तो उस दिन बड़ी मुश्किल, पूरी रात ही तकरीबन हमारी वहाँ, हम लोग तकरीबन दो ढाई बजे आए थे वापस हॉस्टल में, मगरिब के बाद के गए हुए दो ढाई बजे आए हैं। और एडजुटेंट साहब की ईगो हर्ट हो चुकी है कि भाई लड़कों ने हम मेरे सामने आवाज़ें कैसे निकाली।
और आवाज़ इसलिए निकाली थी कि आपका बॉय वहाँ पे था।
हाँ अगले दिन फिर पेशी वापस सुबह सुबह, फिर हमने टीचर्स की भाई मिन्नतें विन्नतें की कि हमें बचाएं सर, ये वो। वो टीचरों का भी ये है कि दे वर काइंड इनफ कि उन्होंने हमें बचाया। उन्होंने अपने ऊपर ले ली थी बात कि नहीं नहीं बच्चे तो ये कर ही नहीं सकते, हालांकि हमने ये सब कुछ किया था। तो इस तरह बहुत सारे वाक़यात हैं, अगर इधर बैठ गए और शुरू कर दिया तो रात हो जाएगी इधर ही।
यार जिस तरह से आपने बताया कि पहली बात तो ये कि कोई किसी का भी कोई मसला नहीं था बस वो मज़े मज़े में हरकतें की है और पूरे बैच ने एक बच्चे एक एक की वजह से पूरे बैच के लग गए।
और हाँ ऐसे ही है। हम्म बिल्कुल बिल्कुल। अब अब तुम ये सिनेरियो यहाँ पे सोचो, इधर तो कोई कर ही नहीं सकता। मैं तो कहता हूँ कि नॉर्मल किसी कॉलेज में या किसी स्कूल में भी कोई नहीं कर सकता ये चीज़ किसी के खातिर।
मैं तो जानता ही नहीं हूँ इसको। मैं यहाँ पे तो ये सीन है ना भाई सही है मैं तो जानता ही नहीं उसको कौन है ये।
हाँ इसी तरह एक दफ़ा हमारे सीन हुआ था कि मेस नाइट हुई थी। मेस नाइट हमारे वहाँ पे होता था कि एक फॉर्मल डिनर होता था प्रॉपर, उसमें मतलब आपको मेस एटिकेट्स भी सिखाए जाते थे कि किस तरह अगर आप फॉर्मल किसी डिनर में जा रहे हैं तो आपने किस तरह से खाना पीना करना है ये वो।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो उसमें एक दफ़ा हमारे एक दोस्त ने चीख मारी, वो भी सेम टू सेम इसी तरह का सिनेरियो है।
ये ये उसी तरह से जैसा पीएमए में होती है लाइक मैं लाइक उस बिल्कुल उसी
हाँ उसी टाइप का, उसी टाइप का मेस था हमारा।
वो तो इतना इतना फॉर्मल होता है।
और एडजुटेंट सामने बैठा है, ठीक है, और यहाँ से भाईजान ने चीख मार दी।
ओके।
अब चीख मार दी तो एडजुटेंट साहब ने बोला कि who did this, I want the culprit.
Culprit.
हाँ ठीक है, तो उसने फिर इशारा किया कि बोला कि I know this is from first year Liaquat and if you are if you have guts I want whole first year Liaquat to to get up for the culprit. हम लोग उस लड़के के लिए खड़े हुए जिसने आवाज़ निकाली थी, हम सब खड़े हो गए। बाईस, हम लोग तकरीबन पच्चीस छब्बीस लड़के थे और हम सब खड़े हो गए एक लड़के के लिए, और हम लोगों को किसी ने कुछ किया भी नहीं।
के
उस एडजुटेंट ने हमें छोड़ दिया। उसने कहा I like your spirit, this is what I need from you, this is sportsmanship.
मतलब ये चीज़ आपको सिखाई जाती है यूनिटी।
हाँ मतलब ये अच्छी चीज़ है एक, मतलब अगर नेगेटिव में नहीं देखे ना, चलो ये तो थोड़ी नेगेटिव है, अगर पॉजिटिव में देखें ना तो ये चीज़ बहुत अच्छी चीज़ है।
हाँ। हम्म।
अगर कोई किसी के लिए खड़ा होता है, स्टैंड लेता है, तो मतलब बहुत अच्छा वो है। हम लोगों के वहाँ अगर कोई भी बीमार होता था तो शाम को डिनर के बाद सारे लड़के जाते थे सिक बे उसका पता करने कि भाई लड़के को क्या हुआ है। भले फिर सिकबे वालों की चीखें निकलें कि ये हमारी चीज़ें तोड़ गए, लेकिन <laughs> हम लोग जाते थे डिनर के बाद और हम लोग मिल के आते थे उस लड़के से।
नाइस यार ये यूनिटी जो भी लोग पॉडकास्ट सुन रहे हैं उनको इस चीज़ से रियलाइज़ होना चाहिए कि आजकल ये चीज़ ना सिर्फ मैं समझता हूँ मिलिट्री सिखा सकती है क्योंकि बाकी जो माहौल है ना वो नहीं बस ख़त्म कर रहे हैं।
हम्म।
हाँ। पर और ये सारी चीज़ें ना सिर्फ मिलिट्री में ही सिखाई जा सकती हैं उस ट्रेनिंग में जो एक माहौल आपको दिया जाता है बाकी यार वो चीज़ ना
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही है। अभी ये भी फ़िलहाल जो सिनेरियो चल रहा है मुल्क में इस वक्त, बहुत सारे लोग आर्मी को बुरा भला कह रहे हैं। राइट्स एंड रॉन्ग्स होंगे, ठीक है, लेकिन वो एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है ना पाकिस्तान में, मेरा नहीं ख्याल कि गवर्नमेंट के अंडर कोई एक इंस्टीट्यूशन ऐसा है जो मतलब इतना डिसिप्लिन्ड है और मतलब टू द पॉइंट चलता है।
डिसिप्लिन
बुरे काम वो भी करते होंगे, हाँ, डाला शाला डाला शाला ना आ जाए, बाकी खैर है, लेकिन सबका अल्लाह हाफिज़ है।
करते होंगे हाँ हमें हमें नहीं पता। बहुत बहुत शुक्रिया यार Hamza it was really nice कि आप हमारी पॉडकास्ट में आए और आपने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया।
हाँ।
उम्मीद करते हैं कि जो तजर्बा से आपने सीखा वो आगे काम आए इसी तरह।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। Thank you so much for having me, it was nice talking to you.
Thank you thank thank you so much thank you so much.
Thank you, thank you.